यह केपीयल की शुरुवात ही क्यों की गई सच केपीयल की शुरुवात इसकी जरूरत ही क्या कहते हैं खुदा किसी को दुश्मन भी दे तो कमजर्फ दुश्मन ना दे भारत ना सिर्फ कमजर्फ दुश्मन है बलके एक भूड़ा दुश्मन भी बनकर सामने आ रहा है कहता है और बड़ी खुशी से कहता है और एक्सर कहता है कश्मीर उसका अटूट अंग है लेकिन उनी कश्मीरियों को उसने बार लगा कर्फ्यू नाफिस करके बुन्यादी सोहलियात से महरूम करके दो सालों से कैठ खाने में रखा है उनकी खुस्وسी हैसित खत्म कर बैठा है लेकिन उसी से मुलहे का कश्मीर का दूसरा हिसा जो पाकस्तान से जूड़ा हुा है जो क्रिकेट लीग का इतमाम क्या करना था भारत की और हमारे इस बौंडे दुश्मन की चीखें निकल पड़ी इंटरनाशनल क्रिकेट काउंसल जा पहुँचा वहाँ पर चीखना शुरू कर दिया पैसे का धौस जमाया जब पैसा काम ना आया तो धंकियां देना शुरू कर दी यहां तक के इंटरनाशनल क्रिकेट काउंसल को ये भी केड़ाला अगर कश्मीर के अंदर ये लीग ना बंद करवाई या बैनल अकौमी कहलाडियों को ना रोगा तो हम पाकिस्तान के साथ बैनल अक्वामी मकाबलों में केलने से भी इनकार कर देंगे भाई आपको क्या मसला है इतना बड़ा दुश्मिनी के आड़ में ये भोंडा दुश्मन ना सिर्फ आपने आपनी कमजर्फी जाहिर कर रहा है बलकि अपना चेहरा भी काला करवा बैठा है तश्मीर के लोगों ने अपनी एक प्रेमियर लिग बनाई जिस तरह पंजाब, सिंद, इसलामबाद, कराची, कोईटा सब में बनी बैए अगर वहाँ पे बनी तो आपको क्या मसला है उसकी मिसाल ये है कि हालिये ट्वीट में साउथ अफरिका के लेजंड हर्शल गिब्स ने वाजित तोर पर ये कहा कि जनाब भारती जो क्रिकेट बोर्ड है उसने हर्शल गिब्स पर प्रेशर डाला कि वो कश्मीर प्रीमियर लीग खेलना ना जाए और अगर खेलने गया तो फिर धमकी दी गई कि उसे भारत के किसी भी इवेंट में केलने की इजाज़त नहीं दी जाएगी हर्शल गिब्स लिखते हैं भारत क्रिकेट को लेकर अपने सियासी अजंडे की तकमील के लिए बाकी तमाम खिलाडियों और खास तोड़ पर साउट अफरिका के लेजंड हर्शल गिब्स को धमकियां दे रहा है कि वो कश्मीर प्रीमियर लीग से विड्रॉल करते उसे भार निकलाए और उस इवेंट का हिसा ना बने हर्शल गिब्स ने तो खेर बात ना मनी लेकिन ये कमबख्त और ये भूंडा दुश्मन बाकी प्लेयर्स चाहे सिरलंका के हो या चाहे इंगलेंड के हो उनके पांस चला गया प्रेशन बिलाया पैसे का धौंस जमाया बहुत सारे खिलाडियों को रोकने में तो कम्याब हो गया लेकिन इस लीग को ये दवाम जरूर बख्षा इस लीग को एक पैनल अक्वामी नुएत की लीग बना दिया और भारत की बुखलाहट की वज़े से आज पूरी दुनिया की नजरें आजाद किश्मीर के दारल हुकुमत मुझफराबाद में हैं जहां पर किश्मीर प्रीमिर लीग का इफ्ताई तक्रीब हुई रंग बिक्रे और पहाड़ों के दामन में वाके ये खुबसरत वली के लोग वहाँ पर मुझूद थे पोपाकिस्तान की स्यासी क्लास मुझूद थी था में यूनिटी का मुझाहरा कर रहे थे और भारत की जो अटूट अंकी रट है उस पर एक के बाद एक जिक लगाई जा रही थी भारत अपना मूँ काला करवा बैठा है और बहुत सारे बैनला क्वामे खिलाडी भारत की इस दौस धंकी को जुटला कर किश्मीर प्रीमिर लीग का बाकाईदा इस्सा बन चुके हैं और जू जू ये लीग बढ़ेगी जू जू इसके रंग बिखरेंगे तू तू ये दुश्मन अपना मूँ मजीद काला करवाता रहेगा